नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, आप लोगों ने शायद starbucks कॉफी के बारे में सुना होगा, आप में से काफी लोग शायद वहां गए भी होंगे। दोस्तों, starbucks कॉफी एक बहुत बड़ा अमेरिकन कॉफी चेन है। इंडिया में भी इसके काफी स्टोर्स हैं जो कि टाटा के साथ ये जॉइंट वेंचर में रन करता है। अब इन्हीं का एक ऐड आया है जिसमें एक बच्चे के ट्रांजिशन को दिखाते हैं। एक परिवार है, उनका एक लड़का है जिसका नाम Arpit है। पिता काफी दिनों से अपने बच्चे से बात नहीं की है, फिर कॉल करते हैं, बेटे को कॉल करते हैं तो सामने से बेटी आती है, अर्पिता आती है, यानी Arpit ने अपना जो जेंडर है वो उसने ट्रांसफॉर्म कर लिया है। और फिर दिखाते हैं परिवार इसको एक्सेप्ट कर लेता है। दोस्तों, यहां पर इस ऐड को लेकर कुछ लोग तो कह रहे हैं बहुत खूबसूरत ऐड है, तो वहीं कुछ लोग काफी ज्यादा इस ऐड के खिलाफ भी खड़े हो गए हैं और वो कह रहे हैं कि starbucks को बॉयकॉट करना चाहिए क्योंकि कहीं ना कहीं ये पश्चिमी नोशन जो कि वोक आइडियोलॉजी है उसको भारत के ऊपर थोप रहा है। तो क्या होता है वोक आइडियोलॉजी वो भी देखेंगे और साथ ही साथ क्यों क्रिटिसाइज किया जा रहा है इस ऐड को वो भी देखेंगे। पर इससे पहले ऐड देख लेते हैं। आप देख सकते हैं काफी ज्यादा इसको क्रिटिसाइज किया जा रहा है। तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों, आप देख पाएंगे एक पिता है जो कि फाइनली अपने बेटे को कॉल करने जा रहे हैं, Arpit है, इनको कॉल कर रहे हैं, माँ कह रही है कॉल करो, और इसके बाद पिता कॉल करते हैं Arpit को, कॉल करते हैं और इसके बाद देखते हैं तो आ जाता है। तो बेटा Arpit ने अपना जेंडर आइडेंटिटी बदल लिया है, लड़की बन के सामने आता है। और इसके बाद तभी तक कॉल आती है, कॉफी ऑर्डर प्लेस करके आती है, इतने में कॉल आता है थ्री कॉफीज फॉर अर्पिता, और तीन कॉफी अर्पिता के लिए आ जाती है, अर्पिता लेने जाती है और तब पिता देखते हैं Arpit से ये अर्पिता हो चुकी है। और इसके बाद
एक लेटर ही तो ऐड हुआ है तेरे नाम में।
पिता कहते हैं बस एक लेटर ही तो ऐड हुआ है, आज भी तुम मेरे बच्चे हो और Arpit से बस अर्पिता ही तो बने हो। और एक तरीके से आप दिखाते हैं तो ये दिखाया जाता है कि फैमिली अर्पिता को with her new identity accept कर लेती है। तो फिर starbucks लास्ट में अपनी जो बात है वो कहता है कि ItStartsWithYourName, क्योंकि starbucks हर कॉफी में नाम लिख के देता है। तो वो कहता है कि हम नाम, आप Arpit हो या अर्पिता, हम सबके लिए हमारा दरवाजा खुला है। तो यहाँ पे लिखा भी है, वैसे तो ये कंटेंट से हम किसी को डिस्ट्रेस नहीं पहुंचाना चाहते हैं, पर जो भी है दोस्तों, अब इस एड पर एक सवाल तो अब उठ रहा है काफी ज्यादा, क्योंकि इसको लेकर बॉयकॉट starbucks के मांग भी शुरू हो चुकी है। तो क्या बुरा लगा है, आइए आज की क्लास में इसी पर चर्चा करते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े, अग्निपथ बैच आपके लिए हम लेकर के आए हैं, केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में है। इसमें कंप्लीट यूपीएससी सीएससी की प्रिपरेशन हम करवा रहे हैं, प्रीलिम्स भी है, मेंस भी है, इंटरव्यू भी है। नौ सौ से अधिक घंटे हैं लाइव क्लासेस के, चालीस टेस्ट हैं प्रीलिम्स के, दस टेस्ट हैं मेन्स के, mains mentorship interview guidance programme है ब्यूरोक्रेट्स के द्वारा। और इसके बाद आप अगर देखें तो साथ ही साथ आपको कहना चाहूंगा इसमें हम टेस्ट सीरीज भी दे रहे हैं और आपको कंप्लीट हैंड होल्डिंग मिल रही है। एक जून से बैच स्टार्ट हो रहा है बाईलिंगुअल, जिसमें हिंदी में समझाते हैं, इंग्लिश में पढ़ाएंगे। बोध हिंदी बैच है दोस्तों, इसको भी आप ले सकते हैं अगर आप हिंदी माध्यम में पढ़ना चाहते हैं। पंद्रह जुलाई से बैच स्टार्ट हो रहा है केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। मेक श्योर आप जो कूपन कोड यूज कर रहे हैं, यूज द कोड के सी टेन, और आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कमेंट में लिंक मिल जाएगा, जाके एनरोल कर लें। ये मौका अपने हाथ से जाने ना दे। केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, यूज द कोड के सी टेन।
दोस्तों इशू क्या है? इशू अगर आप देखें तो मल्टीनेशनल कॉफी चेन है starbucks, और इसने बहुत हेडलाइंस बनाए अपने नए ऐड के लिए। मई टेन को ये ऐड सामने आया था और इसके साथ अगर आप देखें तो इसने कहा कि हम तो इंक्लूसिविटी, ट्रांसजेंडर राइट्स को सामने लेकर के आ रहे हैं। कैंपेन का जो टैग है ItStartsWithYourName, तो इसमें जो कहानी है वो आपको मैंने दिखाई। कुछ लोगों ने कहा बहुत ब्यूटीफुल है, हार्ट टचिंग है, तो कुछ ने कहा कि हम इससे इंप्रेस नहीं है और अदर इसको क्रिटिसाइज किया है। लोगों को जो पसंद नहीं आया है इसमें दोस्तों वो ये था कि ये देखिए मेरा परिवार का मामला है, मैं नहीं चाहूंगा कि इसमें कोई पश्चिमी कंपनी आके मुझे पढ़ाए, प्रीच करे, ज्ञान दे, मेरे परिवार का मामला है, I will know, जब आएगा ऐसा समय तो मैं खुद इसको खुद झेल, जो भी होगा, झेलना कहना गलत होगा, बट जैसा भी होगा I will accept it on my own. कहीं ना कहीं ऑब्वियसली बच्चे को आप जैसे बड़ा करते हैं वो कहे बाद में कि मैं कुछ और तरीके से अपने आप को देखता हूं, तो परिवार उसे एक्सेप्ट करेगा। तो वो कैसे एक्सेप्ट करेगा, leave it to the family, आप इसमें ना इंटरफेयर करें, ये बात इसमें समझाई गई है। लोगों ने कहा दोस्तों ये एक वोक एडवर्टाइजमेंट है। वोक का मतलब होता है दोस्तों, वैसे तो मतलब बड़ा अच्छा होता है, इसका मतलब होता है वो व्यक्ति जो कि अवेयर है, अटेंटिव है, जो देख रहा है कि उसके आसपास क्या सोशल इनजस्टिस फैला हुआ है, रेशियल इनजस्टिस फैला हुआ है, जेंडर राइट्स कैसे फैले हुए हैं और उसको लेकर कैसे हनन हो रहा है, उसको लेकर जो अवेयर है, अटेंटिव है, उसे वोक कहते थे। पर दोस्तों आज के टाइम में वोक कहीं ना कहीं एक्सट्रीम में जब ये चीज आप लेकर के चले जाओ तब उसे वोक कहते हैं। तो जब आप इतना ही ज्यादा इन इश्यूज को उठाने लगो कि आप अनरीजनेबल हो जाओ, है ना, कि बिहेवियर इस प्रकार से कि बाकी लोग डिनाउंस करने लग जाएं, उसको वोक कहते हैं। आपको एक एग्जांपल देता हूं, हाल ही का एक न्यूज आया था जिसमें एक टीचर ने एक लड़की को चीटिंग करते हुए देख लिया था और कहा था कि मोबाइल तुम यूज मत करो एग्जाम के टाइम पे, और उसे मोबाइल छीन लिया। तो तभी तक वो जो महिला विद्यार्थी होती हैं वो आती हैं और आके टीचर पर पेपर स्प्रे मार देती हैं, और वहां पे कुछ फीमेल जो होती हैं, विमेन होती हैं, विमेन एम्पावरमेंट का एग्जाम्पल कहती हैं इसको। तो ये जो है दोस्तों ये हो गया वोक होना। कुछ इस प्रकार से आज के टाइम में वोक का कंसेप्ट इंटरप्रेट किया जाता है। तो इस एडवर्टाइजमेंट को भी लेकर वही कहा जा रहा है आप बहुत ज्यादा वोक हो जा रहे हैं, क्योंकि ये जो चीजें हैं, ये जो बातें हैं, ये परिवार के अंदर है, परिवार को उससे सेटल करने दीजिए, परिवार खुद इसको मैनेज करेगा। जैसे इसमें भी आप देख सकते हैं कॉफी का क्या लेना देना है, परिवार ने खुद ही एक्सेप्ट किया, खुद ही मैनेज किया, तो आप इसमें क्यों पढ़ रहे हैं। और यहां पर कहा जा रहा है कि इसमें अब बात क्योंकि तन, ये अगर आप देखें तो ये पूरा जो रिटेल चेन है टाटा ग्रुप, इसमें जॉइंट वेंचर है, तो ऐसे भी कुछ लोग कह रहे हैं कि ये देखिए starbucks, तनिष्क, इन सब ने इस प्रकार के ऐड किए हैं जो कि बहुत ज्यादा वोक हो रहे हैं। कहीं ना कहीं एक पर्टिकुलर तबके के लोगों के जो बिलीफ्स हैं उनको टारगेट किया जाता है इस ऐड के द्वारा। और उन्होंने ही कहा कि और टाटा पे भी कहीं ना कहीं अब लोगों का गुस्सा डाइवर्ट हो रहा है साथ साथ starbucks के। इसके सिवा और भी ज्यादा वोक होने के एलिगेशंस इसलिए भी लग रहे हैं क्योंकि आप एक न्यूज देखेंगे, दस तारीख का ही न्यूज है दोस्तों, न्यूयॉर्क पोस्ट में भी देखेंगे और अन्य न्यूज में भी देखेंगे, जिसमें आप देखेंगे कि starbucks के ही स्टोर ने अपने एक ट्रांस वर्कर को निकाल दिया। कारण क्या था? उसने एक कस्टमर को कहा कि आप ट्रांसो, कस्टमर के साथ उसकी बकझक हो गई, लड़ाई हो गई, बातें बातचीत वाली बकझक हो गई, कहना सही होगा, और उसमें उसने कस्टमर को कहा कि आप ट्रांसफोबिक हैं, और इस बात पे starbucks ने उस वर्कर को निकाल दिया। तो कहा कि आपके यहाँ तो खुद ट्रांस वर्कर सेफ नहीं है, आप दुनिया को जो ज्ञान दे रहे हैं ये कहीं ना कहीं बस और बस एक तरीके से आप लोगों को प्रीच कर रहे हैं, you are not practising what you preach. तो ये बातें सामने उभर के आई हैं। जहां तक बात है दोस्तों, आपको कह देता हूं, बहुत लोग हो सकता है ट्रांसजेंडर नहीं जानते होंगे, तो ट्रांसजेंडर की ही अगर बात starbucks को भी उठानी थी तो बहुत सारी चीजें हैं जो वो उठा सकते थे, तो उस पर भी चर्चा करेंगे। पर उससे पहले आपको बता देता हूं ट्रांसजेंडर क्या हुआ। दोस्तों ये एक अम्ब्रेला टर्म है उस व्यक्ति का जिसका जेंडर आइडेंटिटी जो सेक्स असाइंड एट बर्थ है उसके साथ मैच ना हो। यानी हो सकता है एट बर्थ कहा जाए वो मेल है और बाद में वो अपने आप को उसका जो जेंडर एक्सप्रेशन है वो फीमेल का हो, या फीमेल हो और मेल हो, वाइस वर्सा। तो इस प्रकार के लिए एक अम्ब्रेला टर्म है। कुछ ट्रांसजेंडर पीपल जो होते हैं, जैसे इस केस में आप देख रहे हैं, उनको कई बार अगर कोई मेल है वो अपने आप को फीमेल की तरह रिलेट करता है तो उस केस में वो चाहे तो हार्मोन थेरेपी ले सकते हैं, साथ ही साथ सर्जरी भी होती है, एंड इसके साथ वो अपनी जेंडर आइडेंटिटी जो वो मानसिक रूप से सोचता है और जो वो वास्तविक तौर में है उनमें सिंक कर सकता है। बट अगेन ये जो प्रोसीजर्स होते हैं ये आसान नहीं होते हैं, शरीर पे बहुत ज्यादा इसका टोल होता है, they are not easy, not safe, बहुत चैलेंजिंग होता है। तो इस प्रकार की सर्जरी अगर आप प्रमोट करवा रहे हैं तो इस बात पे भी starbucks को घेरा गया है यहाँ पे कि आप इस प्रकार की चीजों को कह रहे हैं कि बच्चे करें या व्यक्ति करें जो कि बहुत ज्यादा सेफ नहीं है, तो बेहतर है आप जैसे हैं वैसे ही अपने आप को एक्सेप्ट कीजिए ना। हमारे भारत में इतने ट्रांसजेंडर हैं, आज से नहीं आदिकाल से हम तो पूजे भी हैं ट्रांसजेंडर्स को, तो हमारा वो देश है। तो इस देश में आपको हमें ये ज्ञान देने की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे ये बात को लेके भी इश्यूज आया है। जहां तक सुप्रीम कोर्ट है, उन्होंने भी ट्रांसजेंडर को as a third gender recognise किया है। उन्होंने कहा है कि साफ साफ कहा है कि एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर्स, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने थर्ड जेंडर तो रिकॉग्नाइज किया, लेकिन आज भी जो हमारे एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर हैं वो कहीं ना कहीं जेंडर बाइनरी में ही यकीन करते हैं। गवर्नमेंट ने ट्रांसजेंडर पर्सन्स एक्ट भी पास किया है, जिसके अंतर्गत हम जो डिस्क्रिमिनेशन ट्रांसजेंडर पर्सन फेस करते हैं, फिर वो एजुकेशन में, एम्प्लॉयमेंट में, हेल्थ केयर में, वो ना फेस करें। और साथ ही साथ हम हर व्यक्ति को आजादी देते हैं कि आप जिस आइडेंटिटी से चाहें वो आप ले सकते हैं, आपको कोई थोपेगा नहीं। आप लड़का हैं, लड़की हैं, आप जो बनना चाहें, मेल बनना है मेल बनिए, फीमेल बनना है फीमेल बनिए। और सुप्रीम कोर्ट ने कही दिया आप थर्ड जेंडर चाहें तो थर्ड जेंडर लिखिए। तो हर तरीके से आपके लिए हमारे देश में जगह है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं, मैं नहीं कह रहा कि ट्रांसजेंडर को चैलेंजेस फेस नहीं करना होता, बहुत ज्यादा चैलेंजेस फेस करना होता है, ये बात हम सब जानते हैं। और अधिकतम ट्रांसजेंडर पीपल जैसा मैं तस्वीर में दिखा रहा हूं वैसे ही दिखते हैं। ये बहुत ही वेल ऑफ तबका है जो इस प्रकार से Sex change surgery and hormone therapy कर सकता है। तो अगर आपको सच में ट्रांसजेंडर का इशू उठाना है तो ये इश्यूज हैं जो आपको उठाना चाहिए। वो बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन फेस करते हैं एम्प्लॉयमेंट में, एजुकेशन में। आप ही के यहाँ देख लीजिए कैसे आपने निकाल दिया एक ट्रांसजेंडर वर्कर को, तो कितना ज्यादा आपके यहाँ भी समस्याएं हैं। तो आप भारत को सिखा रहे हैं लेकिन अपने यहाँ भी जरा झांकिए। सोशल स्टिग्मा होता है, बहुत ज्यादा इश्यूज होते हैं। जब बात होती है चाइल्ड एडॉप्शन की तो उसमें भी ट्रांसजेंडर बच्चा जो होगा उसको कई बार नहीं माना जाता, नहीं लेते हैं, वो चाइल्ड अडॉप्शन नहीं होता है। इनहेरिटेंस की समस्या होती है, माँ बाप जो अपने जायदाद देख के जा रहे हैं, माता पिता, वो ट्रांसजेंडर बच्चे को नहीं देते हैं बहुत बार। अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या है, पब्लिक एमिनिटीज भी नहीं है। भले हमने कह दिया कि हम थर्ड जेंडर के लिए ओपन कर रहे हैं हॉस्पिटल में, प्रिजन में, स्कूल्स में, आज भी कितने स्कूल में ट्रांसजेंडर के लिए अलग टॉयलेट होगा थर्ड जेंडर का, प्रिजन में कितने प्रिजन्स में सेल है थर्ड जेंडर के लिए नाम से, हॉस्पिटल्स में कितना ट्रांसजेंडर वार्ड है, नहीं होता। पुलिस एट्रोसिटीज इतनी ज्यादा इनको फेस करना पड़ता है, स्टिग्मेटाइज करके रखा है ट्रांसजेंडर को कि ट्रांसजेंडर एक ही प्रकार का काम करते हैं, कि they are only involve in, कहीं ना कहीं आप देखें तो सेक्स वर्कर्स की तरह उनको ट्रीट करते हैं। तो इस तरीके से कहीं ना कहीं उनको खुद को बहुत ज्यादा स्टिग्मेटाइज करके रखे हैं। तो ये सारे इश्यूज हैं जो कि वास्तविक रूप में भारत के ट्रांसजेंडर्स के साथ कहीं ना कहीं रेजोनेट करते हैं। एक आइडेंटिटी क्राइसिस होती है बचपन से लेकर, इनको आप अगर देखें तो बाइनरी जेंडर हमारी पूरी दुनिया बसी हुई है, या तो आप लड़का हैं या तो लड़की हैं, लेकिन थर्ड जेंडर का एक्सेप्टेंस नहीं है। तो वो सारे इश्यूज हैं जो आपको दिखाना चाहिए। तो ये सारी बातें आपने दिखाई, मैं नहीं कह रहा कि ये इशू नहीं है, फैमिली से इशू होता है, एक्सेप्टेंस को लेके इशू होता है, लेकिन आप जो यहाँ पे तबका दिखा रहे हैं ये भारत नहीं है, ये भारत नहीं है, ये बस आप एक तरीके का कहीं ना कहीं कोई आइडियोलॉजी है जो आप लगाना चाह रहे हैं, ऐसा भी क्रिटिसिज्म लोगों के द्वारा आया है। तो बहुत सारे इश्यूज हैं, उम्मीद करता हूं आपको काफी कुछ सीखने भी मिला होगा। तो ये चैलेंजेस जो मैंने चार्ट बनाया है ये याद कर लीजिएगा। आपको transgender persons protection of rights act भी मालूम होना चाहिए, इसके बारे में भी पढ़िए, इसमें कुछ वीकनेसेस भी हैं, वो आपको मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों अग्निपथ बैच है आपके लिए, वापस याद दिला देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, पिंड कमेंट में लिंक मिल जाएगा, use the code KC10 and आपको केवल 7,999 में बैच मिलता है। इसके सिवा यहाँ पे तो हम प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज भी दे रहे हैं, मेंस टेस्ट सीरीज भी दे रहे हैं, आप चाहें तो सेपरेटली भी ले सकते हैं। 30 GS plus 10 CSAT test है केवल 2999 रुपए में। अग्निपथ मेंस टेस्ट सीरीज है केवल 2499 रुपए में। हमारा टीम है pathfinder का, जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही एक्सपीरियंस टीम है। साथ साथ हिंदी बैच भी आपके लिए हम लेकर के आए हैं जो कि 15 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। सब कुछ जो कि आपको अग्निपथ बैच में मिल रहा है वही हिंदी बैच में भी दे रहे हैं। सेम 900 से अधिक घंटे लाइव क्लासेज हैं, हिंदी माध्यम में है। प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू व्यापक कवरेज दे रहे हैं। 40 टेस्ट सीरीज प्रीलिम्स के हैं, मेंस के भी 10 टेस्ट के सीरीज आपको मिल रहा है। मेंस मेंटरशिप इंटरव्यू गाइडेंस भी मिल रहा है, पर्सपेक्टिव सीरीज भी देखें और हमें हमारे अलग अलग सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी जरूर फॉलो करें।